नूरपुर ब्लॉक की पंचायत ठेहड़ में रास्ते खस्ता हालत में है। बीते सालों में कितने प्रधान बदले, लेकिन पंचायत के लोगों की समस्या जस की तस बनी हुई है। स्थानीय लोगों ने कहा कि इस बार वोट उसी को देंगे जो काम करवाने में सक्षम हो और पाँच सालों तक जनता की सेवा कर सके।
नूरपुर ब्लॉक की पंचायत ठेहड़ के लोगों का कहना है कि वे उसी को वोट देंगे जो पंचायत में काम करवाने में सक्षम हो। ठेहड़ पंचायत के स्थानीय लोगों ने बताया कि यहां पर उन्हें पीने के पानी की समस्या पेश आती थी। पंद्रह साल बाद उनकी पानी की समस्या का समाधान हुआ, लेकिन अब रास्ते की समस्या जस की तस पड़ी हुई है। यहाँ पर रास्ता खस्ता हाल स्थिति में है, जिसकी वजह से यहाँ पर लोग कई बार गिरकर चोटिल हो जाते हैं। छोटे बच्चों को स्कूल भेजना भी इस रास्ते से काफी मुश्किल हो जाता है। स्थानीय लोगों ने अपील की है कि इस रास्ते को जल्द से जल्द ठीक करवाया जाए।
हमारा मकान यहाँ बने हुए मेरे ख्याल पच्चीस साल हो गए हैं। तब से पहले तो हमें पानी पीने के लिए नहीं था। पंद्रह साल बाद हमें ये टैप मिला। इससे उसके बाद हमने प्राइवेट कनेक्शन भी लिए, मिले। अब ये रास्ता है, शुरू से इतना ख़राब है, कभी भी हमारे बच्चे या काफ़ी बार गिर चुके हैं। ये आम स्कूल जाने के लिए बच्चों का रास्ता है, आम लोग आते जाते भी हैं, परंतु इस रास्ते की किसी ने भी सुध नहीं ली। एक बार बना था पहले, उसके बाद सारे डंगे डुंगे गिरे हुए हैं। मेरे ख्याल सात आठ साल से ये ऐसा ही चला हुआ है और पूरे गांव का पानी यहाँ आता है हमारे।
वहीं समाज सेवी पिंकी सहोत्रा ने कहा कि उनकी सभी लोगों से अपील है कि वे इस बार अपना वोट किसी जाति पाति, धर्म या एक तबके को देखकर ना दे। उन्होंने कहा कि गांव के विकास को लेकर वोट करें।
लोगों से हाथ जोड़ के अपील है, इस बार जाति, धर्म या किसी एक तबके को लेकर वोट ना दें। जिसको पाँच साल दिए, अगर उसने कोई आपके गांव में या आपके आस पड़ोस में कहीं पर भी उन्होंने कुछ अच्छा काम नहीं किया है। सड़कों का आप ये हालत देख लीजिए, हमारे पीछे जो सड़क है इसकी दो बार मरम्मत हो चुकी है, लेकिन इस टाइम भी ये अपनी वर्स्ट कंडीशन में है। तो इस बार सिर्फ अपना एक कीमती वोट उसी को दे जो इसका सच्चा हकदार है और जो आपके लिए आपकी पंचायत का काम और नाम बढ़ा सके। धन्यवाद।
सिटी चैनल के लिए नूरपुर से संजीव महाजन की रिपोर्ट।